हेलो फ्रेंड्स, आपके अपने चैनल Mani Tips में आपका एक बार फिर से स्वागत है। देखिए, आजकल मोस्ट ऑफ the parents की यही प्रॉब्लम होती है कि हमारे बच्चे का वज़न नहीं बढ़ रहा है या फिर हमारा बच्चा प्रॉपर डाइट ले रहा है, टाइम टाइम पर डाइट ले रहा है, स्टिल वो देखने में दुबला पतला लग रहा है। तो आज के इस video में हम इसी टॉपिक पर बात करने वाले हैं कि बच्चे के वज़न ना बढ़ने के क्या कारण हो सकते हैं और उसको हम कैसे दूर कर सकते हैं या फिर उसके लिए क्या उपाय कर सकते हैं। तो आइए अब बिना देरी के video को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं न्यूबॉर्न बेबी की या फिर जो सिक्स मंथ से बिलो हैं। देखिए, जो न्यूबॉर्न बेबी होते हैं या जो सिक्स मंथ से बिलो हैं वो टोटली ब्रेस्ट मिल्क पर या फिर फार्मूला मिल्क पर डिपेंड होते हैं। स्पेशली अगर हम उन बेबीज़ की बात करें जो बिल्कुल न्यू बॉर्न हैं, जो थ्री मंथ से भी बिलो हैं, तो वो ज़्यादातर टाइम जो है वो सोने में ही बिता देते हैं, जिससे कि बच्चे को प्रॉपर फीडिंग नहीं मिल पाती है। अब कभी-कभी जो न्यू मॉम्स होती हैं या जो फर्स्ट टाइम मदर बनी हैं, उनको इतना आइडिया नहीं होता है और वो सोचती हैं कि बच्चे का पेट अभी तो भरा ही है, स्टिल वो सो रहा है, या फिर जब बेबी उठेगा तो उसको फीड करा देंगे, ऐसा जो है मदर सोचती हैं। लेकिन यहाँ पर हम गलती कर रहे हैं। अगर आपका बेबी चार घंटे से भी ज़्यादा सो रहा है तो आपको बेबी को जगा करके फीड कराना है। आपको हर दो घंटे पर बेबी को फीडिंग कराना है, क्योंकि अगर बेबी प्रॉपर फीडिंग नहीं लेगा तो बच्चे का वज़न भी नहीं बढ़ पाएगा। तो आपको इस चीज़ का ज़रूर ध्यान देना है। अब दूसरा पॉइंट ये है कि वज़न ना बढ़ने का एक रीज़न ये भी हो सकता है कि बेबी को प्रॉपर न्यूट्रिशन ना मिल पा रहा हो या फिर माँ का जो मिल्क है वो कम बन रहा हो, जिससे कि बच्चे को सफिशिएंट मिल्क नहीं मिल पा रहा है और बच्चा जो है प्रॉपर फीडिंग नहीं ले पा रहा है। इस वजह से भी बच्चे का जो वेट गेन है वो नहीं हो पाता है। अब देखिए, प्रॉपर न्यूट्रिशन ना मिलने का एक रीज़न ये भी है कि अगर माँ जो है हेल्दी डाइट नहीं लेगी तो बच्चे को भी देखिए प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं मिल पाएगा। अगर माँ ऑयली और स्पाइसी खाएगी तो बच्चे को भी वही ब्रेस्ट मिल्क के रूप में मिलेगा और बच्चे को अगर प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं मिल पाएगा तो बच्चे का वेट गेन भी प्रॉपर नहीं हो पाएगा। तो ये भी एक रीज़न है वज़न ना बढ़ने का। देखिए, अब थर्ड पॉइंट ये है कि बच्चों को देखिए फैट्स वाला ब्रेस्ट मिल्क नहीं मिल पाता है। देखिए, जब बच्चा रोता है तो माँ जो है उसको तुरंत फीड कराने लगती है और पाँच दस मिनट के बाद जो है फीडिंग कराना बंद कर देती है जब बच्चा शांत हो जाता है। अक्सर जो है न्यू मॉम्स यही करती हैं। देखिए, जो माँ का जो शुरू में जो ब्रेस्ट मिल्क निकलता है उसको हम फोर मिल्क कहते हैं, जो बिल्कुल पतला होता है, उससे केवल बच्चे की प्यास ही बुझ पाती है और दस पंद्रह मिनट के बाद ही फैट्स वाला मिल्क निकलना शुरू होता है, जो कि बच्चे को नहीं मिल पाता है, क्योंकि दस मिनट बाद तो माँ ने फीडिंग कराना बंद कर दिया है।
तो 10 मिनट के बाद जो थिक मिल्क निकलता है, जो गाढ़ा माँ का दूध होता है फैट्स वाला, जब वो बच्चे को नहीं मिल पाएगा तो बच्चा जो है प्रॉपर वेट गेन भी नहीं कर पाएगा। तो आपको ये कोशिश करनी है कि जब भी आप बच्चे को Breastfeeding करा रही हैं तो एक ब्रेस्ट से कम से कम 15 से 20 मिनट तक बच्चे को फीड ज़रूर कराइए, जिससे कि बच्चे को फैट्स वाला ब्रेस्ट मिल्क मिल पाए और बच्चे का वज़न भी ठीक से बढ़ पाए। क्योंकि शुरुआत में, जैसा कि मैंने आपको बताया कि शुरुआत में जो ब्रेस्ट मिल्क निकलता है वो फोर मिल्क होता है और वो बहुत ही पतला होता है। 15 मिनट के बाद या फिर 10 मिनट के बाद जो मिल्क निकलना शुरू होता है वो फैट्स वाला गाढ़ा मिल्क होता है, जो कि बच्चे के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो आपको इस चीज़ का भी ज़रूर से ध्यान रखना है। अब देखिए, वेट ना बढ़ने का ये भी एक रीज़न हो सकता है कि बच्चे का ज़्यादा रोना। देखिए, बच्चे का रोना ज़रूरी है, लेकिन अगर बच्चा ज़्यादा रो रहा है, बच्चा चिड़चिड़ा सा है, इरिटेट हो रहा है, तो बच्चे का वज़न भी ठीक से नहीं बढ़ पाता है और बच्चे का मेंटल और फिज़िकल डेवलपमेंट भी ठीक से नहीं हो पाता है। अगर ये डेवलपमेंट ठीक से नहीं होगा तो बच्चा वेट गेन भी नहीं कर पाएगा। तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि बच्चा जो है ज़्यादा ना रोए। अगर बच्चा ज़्यादा रो रहा है, बार-बार रो रहा है, तो हो सकता है बच्चे को कोई तकलीफ़ हो, कोई बीमारी हो जो कि आप नहीं समझ पा रहे हैं। तो आपको इसके लिए अपने पीडियाट्रिशियन से तुरंत कंसल्ट करना चाहिए, जिससे कि टाइम रहते हम उस चीज़ को तुरंत दूर कर पाएँ, उस चीज़ का तुरंत ट्रीटमेंट हो सके। इसके अलावा आपको ये भी ध्यान रखना है कि बच्चा जो है प्रॉपर नींद ले। जो बच्चे सो नहीं पाते हैं, बार-बार रोते रहते हैं, देखिए रोने की वजह से बच्चे सो भी नहीं पाते हैं। अगर बच्चा प्रॉपर नींद नहीं लेगा तो बच्चे की ग्रोथ ठीक से नहीं होगी। अगर बच्चे की ग्रोथ ठीक से नहीं होगी तो बच्चा जो है वेट गेन भी प्रॉपर तरीके से नहीं कर पाएगा। तो आपको इस चीज़ का भी ध्यान रखना है कि बच्चा जो है प्रॉपर नींद भी ले, क्योंकि सोने से भी बच्चों का विकास होता है। तो ये तो हो गई उनकी बात जो सिक्स मंथ से बिलो हैं उन बेबीज़ के लिए। अब बात करते हैं उन बेबीज़ की जो सिक्स मंथ से बड़े हैं। तो देखिए, कभी-कभी क्या होता है कि बच्चे जो है समुचित आहार ले रहे होते हैं, प्रॉपर डाइट भी लेते हैं, टाइम टाइम से खाना भी खा लेते हैं हर दो-दो घंटे पे या डेढ़ से दो घंटे पे, पर स्टिल बेबी जो है मोटा नहीं हो पाता है, वो देखने में बिल्कुल दुबला पतला लगता है। देखिए, ऐसे में कुछ बच्चों को वर्म इन्फेक्शन हो सकता है या फिर पेट में कीड़े हो सकते हैं। अगर वर्म्स इन्फेक्शन होगा तो वर्म्स क्या करते हैं कि बेबी की बॉडी का जो भी न्यूट्रिएंट्स होता है उसको एब्जॉर्ब कर लेते हैं, जिससे कि बच्चे को कोई भी न्यूट्रिएंट्स नहीं मिल पाता है। तो इससे क्या होगा कि बच्चा जो है वेट गेन नहीं कर पाता है, बच्चे का वज़न नहीं बढ़ पाता है। तो आपको इस चीज़ का भी ध्यान रखना है कि अगर बच्चा प्रॉपर डाइट ले रहा है, टाइम टाइम से डाइट ले रहा है, फिर भी वो वज़न नहीं बढ़ पा रहा है, तो आपको इसके लिए अपने पीडियाट्रिशियन से तुरंत कंसल्ट करना चाहिए। अब देखिए, एक रीज़न ये भी हो सकता है, ये हेरिडिटी भी होता है और कुछ बच्चे अपने जीन्स पर भी जाते हैं। जैसे कि अगर मदर या फादर में से कोई एक पतला है या दुबला पतला दिखता है तो बच्चे भी उनके ऊपर चले जाते हैं और देखने में दुबले पतले लगते हैं। पर इसका मतलब ये नहीं है कि बच्चा जो है प्रॉपर वेट गेन नहीं कर रहा है। आप अपने बच्चे का वेट मंथली चेक करवाते रहिए और अगर बच्चे का वेट मंथ ऑन मंथ बढ़ रहा है, जितना वेट होना चाहिए उसकी age के अकॉर्डिंग अगर उतना है, और हमेशा बेबी का जो वेट है उसके बर्थ वेट से हमेशा कंपैरिजन करिए। अगर सब कुछ सही है, स्टिल बच्चा देखने में दुबला लग रहा है, तो आपको इसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है। मैं यहाँ पर एक हेल्दी वेट गेन की बात कर रही हूँ, मैं मोटापे की बात बिल्कुल भी नहीं कर रही हूँ, क्योंकि जो छबी छबी से बेबीज़ होते हैं जो देखने में बिल्कुल मोटे लगते हैं, ज़रूरी नहीं है कि वो बेबी उतना हेल्दी भी हो, क्योंकि ऐसे बच्चे क्या होते हैं, वेट ज़्यादा होने के कारण उतने एक्टिव नहीं होते हैं। तो आप इस चीज़ का भी ज़रूर से ध्यान रखिएगा। और जो सिक्स मंथ से एबव हैं जो बेबीज़, आप उनको हेल्दी डाइट दीजिए। दूध तो आप देती ही होंगी, उसके साथ साथ फ्रूट्स दीजिए, दूध से बना हुआ पनीर दीजिए बच्चे को, दलिया खिलाइए, सूजी की खीर खिलाइए, फ्रूट जूस दीजिए। और आप कोशिश करिए कि बच्चे को हेल्दी डाइट दीजिए, जिससे कि बच्चा जो है हेल्दी बना रहे और प्रॉपर वेट गेन भी करता रहे। देखिए, बच्चे को क्या खिलाना चाहिए जिससे कि बच्चे का वेट बढ़े, उस पर मैं एक सेपरेट वीडियो कर चुकी हूँ। और बच्चे का क्या सही वज़न होना चाहिए उसकी age के अकॉर्डिंग, इस पर भी मैं एक सेपरेट वीडियो कर चुकी हूँ, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप चाहें तो वहाँ जा कर के चेकआउट कर सकते हैं। तो ये है मेरा आज का वीडियो। I hope आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे और उम्मीद करती हूँ कि आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो इसको फटाफट लाइक कर दीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो फटाफट इसको सब्सक्राइब भी कर दीजिए और सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकन ज़रूर हिट करिएगा, जिससे कि मैं कभी भी कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो मेरी कोई भी वीडियो आप लोगों से मिस ना हो पाए। और आप कोशिश करिए कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा न्यू मॉम्स के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ, रिलेटिव्स के साथ इसको शेयर करिए, जिससे कि उनको भी सही रीज़न पता चल पाए और उनकी भी हेल्प हो पाए। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए take care and good bye.